ये उड़ान है हमारी, ये आसमां हमारा, ये छलांग है हमारी, ये मैदान है हमारा। ये अरमान हमारे, ये हौसला हमारा, ये पहचान हमारी, ये साहस हमारा, ये जिद है हमारी, सारा जहां हमारा, उड़ने की ये हमारी, Khula Akash हमारा।
नमस्कार, मैं सोनाली आपका स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ हमारे खास कार्यक्रम Khula Akash में। दोस्तों, घर हो या ऑफिस, होटल हो या रेस्टोरेंट, उसकी खूबसूरती हमें आकर्षित करती है और हमारी इच्छा भी होती है कि हम जहाँ भी जाएं वहाँ के आसपास का जो वातावरण है, वहाँ का जो इंटीरियर है वो खूबसूरत लगे। और जब इस खूबसूरत इंटीरियर को हम देखते हैं ना तो हमारे मन में ये इच्छा भी होती है, हमारे अंदर ये सवाल भी आते हैं कि इतनी खूबसूरती से इसे सजाया किसने। जी हाँ, ये काम होता है दरअसल इंटीरियर डिज़ाइनर का। इंटीरियर डिज़ाइनिंग क्या है और इंटीरियर डिज़ाइनर्स के काम क्या है, बारीकी से आज हम बात करेंगे, विस्तार से जानेंगे इसके बारे में। और इस विषय पर बातचीत के लिए हमने इसी फील्ड के एक्सपर्ट को भी बुलाया है। उनसे आपको रूबरू कराएं उससे पहले आइए उनके बारे में कुछ जान लेते हैं। बॉलीवुड एक्ट्रेस रवीना टंडन के हाथों से अवार्ड लेती हुई प्रीति कुमारी। ये अवार्ड प्रीति को दिया गया है 2024 की बेस्ट इंटीरियर डिज़ाइनर पटना के लिए। बिहार के पटना की प्रीति कुमारी ने इंटीरियर डिज़ाइनिंग के क्षेत्र में एक मुकाम हासिल किया है। प्रीति ने चेन्नई से इंटीरियर डिज़ाइनिंग का कोर्स किया, फिर एक प्राइवेट कंपनी से जुड़ गई, जहां प्रीति एकमात्र इंटीरियर डिज़ाइनर थी। यहीं से शुरू हुई प्रीति के करियर की शुरुआत। इस दौरान प्रीति को पटना के विद्युत भवन का इंटीरियर डिज़ाइन करने का मौका मिला। साथ ही पटना के नामचीन होटल के रूम और रेस्टोरेंट डिज़ाइन करने का भी मौका मिला। इसके बाद प्रीति ने पीछे मुड़कर नहीं देखा। लोगों से मिलने जुलने का सिलसिला शुरू हुआ। जैसे जैसे लोगों से पहचान बनती गई, काम का दायरा भी बढ़ता गया और प्रीति बन गई एक सफल इंटीरियर डिज़ाइनर। और दोस्तों, इस वक्त हमारे साथ प्रीति कुमारी खुद मौजूद हैं। आइए उनका स्वागत करते हैं। प्रीति जी, स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम Khula Akash में। प्रीति जी, आप एक इंटीरियर डिज़ाइनर हैं, 2005 से आप इस क्षेत्र में हैं। अ, सबसे पहले तो इसकी बारीकियों को समझना ज़रूरी है कि इंटीरियर डिज़ाइनिंग क्या है और ये कितने तरह का होता है।
इंटीरियर डिज़ाइनिंग जो है ये एक शौक़ है, एक सपना है। हमारा सपना हमारा घर कैसा हो, हम भी चाहते हैं हर एक चीज़ व्यवस्थित हो, हमारे रूम्स में फॉल सीलिंग हो, झूमर हो, लाइटिंग हो, हमारा सोफ़ा स्टाइलिश हो, नॉर्मल ना हो। लोग लोगों लोग अगर घर में आए तो उसे लगे कि वाओ हम कहीं आए हैं, फाइव स्टार वाली फीलिंग हो, तो ये है इंटीरियर।
और ये कितने तरह का होता है? जैसे आपने बताया कि ज़ाहिर तौर पे अगर किसी भी महिला की इच्छा हम अगर उनसे पूछे तो वो यही कहेंगे कि मेरा एक खुद का सपना है, सपनों का घर हो और सपनों का घर मतलब सुंदरता। जब हम अंदर घुसते हैं तो हमारी आँखों को वो चीज़ें बहुत खूबसूरत लगे और जब लोगों की तारीफ़ें मिलनी शुरू होती है तब शायद प्रीति जी लगता है कि वाकई हमारा जो सपनों सा घर जिसका जिसकी कामना लोग करते हैं वो पूरा हुआ। कितने तरह का ये होता है? क्योंकि सिर्फ इंटीरियर की बात करें तो घरों तक ही ये सीमित नहीं है, दायरा काफ़ी बड़ा है इसका।
जी जी, दायरा काफ़ी बड़ा है। जैसे ऑफिस है, ऑफिसेज़ हैं, रेस्टोरेंट्स हैं, मल्टीप्लेक्स है, थिएटर्स हैं, शॉपिंग मॉल्स हैं, घर हैं, फ्लैट्स हैं, तो दायरा तो काफ़ी बड़ा है। हर कोई चाहता है अपने घर को, ऑफिस को, रेस्टोरेंट्स को, होटल्स को ऐसी खूबसूरत चीज़ों से हम सजाएँ, ऐसा कलर कॉम्बिनेशन दें कि लोग आएँ और उन्हें सुकून मिले। तो सुकून के लिए ही एक आप कह सकते हैं सुकून का नाम इंटीरियर्स है। दूसरी चीज़ है जो जैसे मैंने आपको पहले भी कहा कि एक सपना है हमारा रहने का, लाइफस्टाइल है, तो इंटीरियर कहीं ना कहीं हमारे लाइफस्टाइल से जुड़ चुका है। होटल्स में अगर आप जाते हैं तो आप सबसे पहले ये देखते हैं यार रूम कैसा है, क्लीनिंग, बैलेंस, सारी चीज़ों को आ, किस तरीके से डिज़ाइन किया, क्या कलर कॉम्बिनेशन, हमारा बेड कैसा, हमारा वॉशरूम कैसा है। जैसे मैं ही किसी होटल्स में जाती हूँ तो मैं बोलती हूँ कि हाँ रूम्स तो ठीक है, वॉशरूम देखो। तो सारी चीज़ें स्टेबल तरीके से अगर हम डिज़ाइन करें, हर एक चीज़ को बैलेंस रखते हुए चलें, हर चीज़ का हम ख्याल रखें कि आज के दौर पे लोगों को क्या पसंद है, ना पसंद है, तो उसे कहते हैं इंटीरियर्स।
बिल्कुल।
ऑफिस में भी हम जाते हैं तो एक हमें अच्छा इन्वायरमेंट चाहिए होता है, हर किसी को अच्छा इन्वायरमेंट चाहिए होता है, साफ़ सुथरे स्पेस चाहिए, स्टेबल तरीके से हमारा हर एक चीज़ हमारी जगह पर हो, तो वो इंटीरियर डिज़ाइनर का काम है कि आपकी चीज़ों को कैसे हम सही तरीके से बैलेंस करके आपकी जगह तक रखें, जो आपको जैसे एक फ़ैन आपको ऑफ करने के लिए स्विच तक चलकर जाना ना पड़े, आप रिमोट से भी उसे कंट्रोल कर सकते हैं। तो उसी तरीके से हम ध्यान देते हैं कि क्या करना है। बाहर हम जाते हैं, हम देखते हैं अरे यार ये बहुत खूबसूरत होटल है, काश हमारे यहाँ भी ऐसा होता। उस सुविधा को हम देते हैं, उसे कहते हैं इंटीरियर डिज़ाइनर्स।
क्या बात है, बड़े अच्छे से प्रीति जी बता रही हैं चूँकि खुद इस क्षेत्र से हैं और न जाने कितने घरों को इन्होंने खूबसूरत बनाया है, यानी कि रेसिडेंशियल और साथ ही साथ कमर्शियल, ये दो तरह के होते हैं इंटीरियर्स। प्रीति जी, आपने बड़े अच्छे से बताया कि लोगों के सपनों को आप साकार करती हैं, पूरा करती हैं, सुंदर घर का जो उनका सपना है उसमें आप सहयोग करती हैं।
जी। जी। जी।
इंटीरियर डिज़ाइनिंग के काम के बारे में आपने तो बताया कि भाई लोगों को संतुष्ट करना, लेकिन इंटीरियर डिज़ाइनिंग जब आप करने का सोचती हैं, जब आपके पास कोई प्रोजेक्ट आता है, तो शुरुआत कैसे होती है उसकी, कैसे आप उसमें इन्वॉल्व होती हैं?
देखिए, अगर हम किसी भी घर में जाते हैं और क्लाइंट्स हमें बताते हैं कि मैम हमने ये सोचा है कि इस जगह पे हमने सोफ़ा रखना है। जैसे मैं परसों ही एक साइट पे गई थी और क्लाइंट ने बोला कि मैम हमने दो फ्लैट को कंबाइन कर लिया है, लेकिन हमें ये नहीं समझ में आ रहा है कि हम सोफ़ा कैसे डिज़ाइन करें। हमारी सीलिंग की हाइट कम है, हम फॉल सीलिंग नहीं देना चाहते और अगर हम देते हैं तो क्या हमारी हाइट कम हो जाएगी। हमें इन सारी चीज़ों पे विचार करना होता है कि सीलिंग हमारे, क्योंकि अपार्टमेंट्स में क्या है कि अब सीलिंग हाइट्स कम होती जा रही हैं, साढ़े आठ फीट नौ फीट वो हाइट देते हैं। उसमें हमारे लिए ये होता है कि क्लाइंट्स की रिक्वायरमेंट को भी पूरा करना कि वो क्या चाहते हैं नहीं चाहते, तो हमारा काम यहीं से स्टार्ट होता है। जैसे ही हम एंट्री करते हैं तो हम देखते हैं इनका लिविंग रूम हम कैसे डिज़ाइन कर सकते हैं। हम यहाँ पे सीलिंग हाइट कम है, अगर क्लाइंट ने मुझे बोल दिया कि हमें फॉल सीलिंग चाहिए तो वो हम कितने इंचेस पे ले सकते हैं। बेडरूम्स छोटे हैं, उसमें छोटा एक सेक्शन वार्डरोब का निकला हुआ है ऑलरेडी, उसके बाद भी उनको एक्स्ट्रा वार्डरोब चाहिए या सामान रखने के लिए स्पेस चाहिए, तो वो हम कैसे यूटिलाइज़ कर सकते हैं उस स्पेस को। तो ये हमारे ऊपर ये एक चैलेंज है, डिफ़िकल्टीज आती हैं और उसी रिक्वायरमेंट को हमें पूरा करना होता है।
बिल्कुल, यानी कि आ, कम स्पेस में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को आप एडजस्ट कर पाती हैं।
ये एग्जैक्टली कम स्पेस में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को यूटिलाइज़ करना, कैसे बैलेंस करना सारी चीज़ों को, वो हमारा काम होता है। एक इंटीरियर डिज़ाइनर का यही काम होता है और ये काफ़ी टफ जॉब है क्योंकि client satisfaction is most important.
बिल्कुल। बिल्कुल, प्रीति जी ने बताया कि ये जो जॉब है, ये जो काम है इंटीरियर डिज़ाइनिंग का काफ़ी टफ है, तो इसमें चैलेंजेस भी ज़ाहिर तौर पे बहुत सारे आते होंगे। चैलेंजेस के बारे में हम प्रीति जी से बात करेंगे, लेकिन उसके पहले और गहराई से जानते हैं कि इंटीरियर डिज़ाइनिंग क्या है। आइए देखते हैं। इंटीरियर डिज़ाइनिंग इमारतों और संरचनाओं के अंदरूनी हिस्सों को बेहतर बनाने की कला और विज्ञान है। इसमें किसी जगह को सुंदर बनाने के साथ-साथ वहां रहने वाले लोगों की ज़रूरतों को पूरा करना भी शामिल है।
इंटीरियर डिज़ाइनर डिज़ाइन नियमों और सिद्धांतों के आधार पर रंग, बनावट और सामग्री का इस्तेमाल करके जगह को आरामदायक और सुखद बनाते हैं। इंटीरियर डिज़ाइन में रंग, फर्नीचर, प्रकाश व्यवस्था, लेआउट, ध्वनि, इन तत्वों को एकीकृत करके कार्यात्मक और आकर्षक जगह बनाते हैं। वे ग्राहकों की ज़रूरतों और पसंद को ध्यान में रखते हुए रूप और कार्य को संतुलित करते हैं। इंटीरियर डिज़ाइनर जगह की वास्तुकला, बाधाएँ और इच्छित उपयोग को भी ध्यान में रखते हैं। आज के समय में हर कोई अपने घर को सुंदर बनाना चाहता है, जिसके लिए इंटीरियर डिज़ाइनर की ज़रूरत होती है। इंटीरियर डिज़ाइनर आपके बजट के अनुसार आपके घर को सजाता है। इंटीरियर डिज़ाइनर का जो काम है, बहुत बड़ी एक ज़िम्मेदारी होती है उनके ऊपर, क्योंकि किसी की सोच पे खड़ा उतरना ये वाकई एक बहुत बड़ा काम होता है। चैलेंजेस का ज़िक्र किया आपने, बताया कि बहुत सारी तरह की परेशानियाँ आती हैं। ज़ाहिर तौर पे जब हम किसी घर को जो हमारे क्लाइंट होते हैं उनके मन के अनुसार बनाते हैं तो बहुत सारी चीज़ों को समझना पड़ता होगा। चैलेंजेस का ज़िक्र आपने किया, क्या-क्या चैलेंजेस फेस करने होते हैं एक इंटीरियर डिज़ाइनर को?
जी मैम, जैसे आपने बताया कि एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी, तो ज़िम्मेदारी तो खैर ये है और बहुत बड़ी नहीं, बहुत बड़ी, क्योंकि किसी का भरोसा हमारे साथ जुड़ा है, किसी का विश्वास हमारे साथ जुड़ा है, उनका सपना हमारे साथ जुड़ा है और उनकी सपना पूरा करने की ज़िम्मेदारी हमारी होती है। उनकी एक ख्वाहिश होती है कि हमें ऐसा घर चाहिए, हमें उससे भी बेहतर बनाकर उनका घर देना होता है। तो ये सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी है। चैलेंजेस ये आते हैं, कभी-कभी कुछ चीज़ों को क्लाइंट को कन्विंस करना, कुछ लोग अभी भी पटना में ये थोड़ा हमारा दुर्भाग्य है कि डिज़ाइनर्स को कन्विंस करना क्लाइंट को, ये थोड़ा डिफ़िकल्टीज़ है हमारे साथ। अभी भी लोग इंटीरियर्स को अभी बहुत अच्छे तरीके से लोग नहीं समझते और बजट को उनको समझाना, क्योंकि एक चीज़ होती है कि मैम ये देखिए हमें ना इस तरीके का घर चाहिए, किसी कोई फ़ोटो दिखा दिया, ये उनको समझाना कि जो आप फ़ोटोज़ देख रहे हैं वो एक अलग मेज़रमेंट है, एक 10 बाई 12 का कमरा और एक 12 बाई 15 का कमरा, उन वॉल के साइज़ अलग होते हैं। आप 12 बाई 15 के कमरे को 10 बाई 12 के कमरे में आप कन्वर्ट नहीं कर सकते। नहीं, हमें तो ऐसा ही चाहिए। उनको ये समझाना, उनको ये कन्विंस करना कि आपका रूम का साइज़ आपके वार्डरोब का साइज़ टोटली डिफरेंट है। हम आपके रूम के अकॉर्डिंग, आपके घर के अकॉर्डिंग ही हम आपको आपके सपनों का घर बना के देंगे, ना कि ये पिक्चर देखिए और मुझे ऐसा बना कर दीजिए। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि क्लाइंट्स जो हमें बताते हैं कि मैम मुझे ना ये क्रीम कलर की ही वॉल आपको रख के देनी है और हमें सीलिंग वाइट ही करना है। हालाँकि मैं सीलिंग्स में वाइट कलर को अवॉइड करती हूँ, मैं आइवरी कलर्स को बहुत यूज़ करती हूँ, बहुत ही सूदिंग एंड कूलिंग इफ़ेक्ट देता है। जब मैं बिना बताए मैं बोलती हूँ कि आप मेरे पे छोड़ दीजिए कलर कॉम्बिनेशन के बारे में, मैं वो देख लूँगी। और जब मैं उनको अपना टेस्ट ऐड कर कर जब मैं दिखाती हूँ और उनकी चेहरे की जो स्माइल होती है, जो खुशी होती है, वो मेरे सबसे बड़ी फ़ीस होती है वो मेरे लिए।
क्या बात है! ज़ाहिर तौर पे एक सुकून देता होगा आपको, खुद को भी एक सेल्फ सैटिस्फैक्शन मिलता होगा कि भाई हमने जो काम करके दिया है उस काम के ज़रिए उस काम की जो एक झलक है वो हमारे कस्टमर के, हमारे क्लाइंट के चेहरे पे दिख रही है।
बहुत सुकून दे जी। हम्म।
सबसे बड़ा अवार्ड मुझे लगता है यही मिलता होगा।
एग्जैक्टली। जी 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 जी।
अब बहुत सारे हमारे दर्शक अभी होंगे जो आपकी आपकी बातों से काफ़ी इंस्पायर हो रहे होंगे, उनके अंदर भी ये इच्छा जाग रही होगी कि क्यों ना ये काम हम भी करें।
हम्म।
तो ये बताएँ कि कोई यदि जाना चाहता है इंटीरियर डिज़ाइनिंग के क्षेत्र में तो इसके लिए कोर्सेज़ क्या-क्या हैं और कब शुरुआत कर, की जा सकती है इस कार्य की?
देखिए हमारे टाइम पे जब हमने किया था तो आर्किटेक्चर के थ्रू ही जाना, एक्चुअली है आर्किटेक्चर ही बेस। आप आजकल तो इंस्टीट्यूट संस्थानें हैं जो अब डिप्लोमा भी कराती हैं, आप ग्रेजुएशन के बाद भी कर सकते हैं, आप एमबीए करने के बाद भी कर सकते हैं। मोस्टली आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए, ट्वेल्थ आपका होना चाहिए, उसके बाद आप चाहें तो इस पे आप ग्रेजुएशन कर सकते हैं, आप चाहें डिप्लोमा ले सकते हैं। लेकिन मैं यही सजेशन दूँगी कि शॉर्टकट पे ना जाएं, इसे डिटेल से पढ़ें, क्योंकि टेक्निकल नॉलेज अगर आपके पास नहीं है, आपने कोर्स कर भी लिया, आपने पैसे लगा भी दिए और टेक्निकल नॉलेज से आप मार खाएं तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते। मैंने बहुत सारे ऐसे लोगों को देखा है जो डिप्लोमा करके आए तो हैं, लेकिन उन्होंने कुछ भी नहीं कर पाया। सिर्फ स्किल्स ज़रूरी नहीं होती, टेक्निकल नॉलेज बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि कभी-कभी हम उसमें क्या करते हैं, सिविल्स के भी काम होते हैं अपने पास, कुछ रेनोवेशन वर्क होता है, कौन सी वॉल को कहाँ से हटाना है, हमारा छत कहीं हमारे सर के ऊपर तो नहीं आ जाए। तो टेक्निकल नॉलेज बहुत ज़रूरी होती है। दूसरा, इंटर्नशिप बहुत ज़रूरी है। तो शॉर्टकट का रास्ता ना अपनाएं, प्रॉपर तरीके से डिग्री लें, किसी संस्था के साथ, किसी अच्छे आर्किटेक्ट के साथ जुड़ें, वहाँ आप साल दो साल प्रैक्टिस करें और धीरे-धीरे आप इस चीज़ों में बढ़ते जाएं। आपका काम आपको पहचान दिलाएगा, आपका काम, आपके क्लाइंट्स, आपने एक भी अच्छा काम किया, वो एक क्लाइंट आपको दस क्लाइंट्स देंगे।
तो आप मेहनत करें और ईमानदारी से करें, क्योंकि हर एक काम में ईमानदारी ज़रूरी है।
बिल्कुल, ये मुझे लगता है सबसे बड़ा जो मंत्र है सक्सेस का वो यही है कि ईमानदारी होनी ज़रूरी है। आपके काम के प्रति आपका डेडिकेशन कितना ज़्यादा है ये बहुत ज़्यादा मायने रखता है। प्रीति जी, आपने ज़िक्र किया कि ये जो कोर्सेज़ हैं ये करना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि ये हमें टेक्निकली जो जानकारी होती है वो देती है। जब ये कोर्सेज़ की कर लेते हैं, कोई भी बच्चा यदि कर लेता है, उसके बाद करियर ऑप्शंस कहाँ कहाँ है?
मैम, करियर ऑप्शंस आप गवर्नमेंट सेक्टर्स पे जाकर काम कर सकते हैं, टेंडर्स होते हैं उसके, टेंडर के थ्रू काम कर सकते हैं। ज़्यादातर लोग प्राइवेट भी करते हैं, क्योंकि प्राइवेट में क्या है कि टेंडर्स, गवर्नमेंट टेंडर्स में है कि आप अगर एल वन होते हैं, आपको आपने जो सबमिट किया है अपना पेपर्स वगैरह, अगर आप क्वालिफाइड होते हैं देन आप काम कर सकते हैं। प्राइवेट काम में क्या है कि अगर क्लाइंट्स को आपका काम पसंद आता है तो फिर आप आपको वही क्लाइंट दूसरे क्लाइंट्स देंगे। ठीक है, जैसे मैंने आपका घर किया और कोई आपके घर में आपके गेस्ट आते हैं, उन्होंने कहा वाह तुम्हारा घर तो बहुत अच्छा है, किसने डिज़ाइन किया, तो आप मेरा नाम लेंगे। तो उसी तरीके से ये क्या है कि एक एडवर्टीज़मेंट है, माउथ टू माउथ। हालांकि आज तो सोशल मीडिया का भी ज़माना है, लोग सोशल मीडिया पे भी जाते हैं, लेकिन हमारे टाइम पे इतना मतलब 2015 में अगर मैं बोलूँ तो शायद प्लेटफॉर्म थी, लेकिन उसे हम यूज़ करना नहीं जानते थे।
हम्म।
तो यही सारी चीज़ें हैं।
बिल्कुल, आपने ज़िक्र किया कि सोशल मीडिया जो है वो काफ़ी काम कर रहा है अभी के समय में, तो थोड़ा-सा विस्तार से और इसके बारे में बताएँ।
हम्म हम्म। हम्म।
हालाँकि अब के समय में हम देख रहे हैं कि अपने किसी भी काम को जब प्रमोट करने की बात आती है तो लोग सोशल मीडिया की ओर ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं, सबसे पहले उधर ही जाते हैं।
हम्म।
क्या आपने भी अपने काम को प्रमोट करने के लिए या फिर लोगों तक और ज़्यादा पहुँच बने, हालाँकि आप तो लोगों के ज़रिए ही आपकी पहचान बनती है, लेकिन सोशल मीडिया के की भूमिका के बारे में आप क्या कहेंगी?
जी। देखिए, जब मैंने स्टार्ट किया था काम, सोशल मीडिया ऐसा नहीं था कि था नहीं, था, लेकिन सोशल मीडिया के थ्रू जाना आप बहुत बहुत घरों तक पहुंच सकते हैं, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं होता कि हमें वो काम मिले ही। और एडवर्टीज़मेंट माउथ टू माउथ होना ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट रोल मेरे लिए मेरे लाइफ में रहा है, क्योंकि हम एक ऐसे कांटेक्ट में जाते हैं जो बहुत इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और हम ये क्योंकि हम महिला हैं, हमें अपना सेफ्टी भी देखना है, तो मुझे अगर पता है कि मैम के थ्रू मैं जा रही हूँ तो मैं एक नोन के घर जा रही हूँ, तो माउथ टू माउथ एक अलग डेफिनेशन है। सोशल मीडिया क्या है कि अप्रोचेस बहुत एक्सप्लोर कर सकते हैं आप खुद को, कहीं भी जा सकते हैं। आज आजकल की तो महिला भी आत्मनिर्भर हैं, बहुत बोल्ड हैं और ऐसा होना भी चाहिए। सोशल मीडिया में आपको एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिलता है जहां आप दुनिया भर को अपनी क्रिएटिविटी दिखा सकते हैं।
और लोगों को पता नहीं होता है, आज भी बहुत लोग कॉन्ट्रैक्टर्स के कांटेक्ट में आकर, किसी का पेंटर्स के कांटेक्ट में आकर अपना पैसा लगा देते हैं, वो उनको वो सेटिस्फैक्शन भी नहीं मिलता।
बिल्कुल।
तो सोशल मीडिया बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है उन लोगों के लिए जिनको आइडिया नहीं है कि इंटीरियर्स क्या है और इंटीरियर डिज़ाइनर से कैसे कांटेक्ट करें। तो ये कांटेक्ट करने के लिए बहुत ही अच्छा तरीका है सोशल मीडिया।
हम्म, हम्म। मतलब अपने काम को यदि लोगों तक पहुंचाना है तो उसके लिए सोशल मीडिया का सहारा लिया जा सकता है, लेकिन जब आप डायरेक्ट जब क्लाइंट से मिलने की बात हो तो वहाँ पे बड़े ही सोच समझ के और सतर्क रहने की ज़रूरत पड़ जाती है।
हम्म। जी।
यहाँ पे रुकते हैं एक छोटे से विराम के लिए और विराम के बाद जानेंगे कि बजट फ्रेंडली क्या होता है और किस तरीके से बजट फ्रेंडली इंटीरियर डिज़ाइनिंग किया जा सकता है। रुकते हैं एक छोटे से विराम के लिए।
नारी नारायणी है, समाज की सच्ची शिल्पकार है, ममता, प्रेम, धैर्य की धार है, सृष्टि का सौंदर्य है स्त्री, जीवन का संगीत है स्त्री, निडर है, लीडर है। हर स्त्री को चाहिए उसके हिस्से की जमीन और एक Khula Akash. देखिए महिला सशक्तिकरण पर आधारित कार्यक्रम Khula Akash, सोमवार से शुक्रवार लाइव दोपहर 12 बजे सिर्फ डीडी बिहार पर।
स्वागत है आपका ब्रेक के बाद। आज हम बात कर रहे हैं इंटीरियर डिज़ाइनिंग क्या है और साथ ही साथ हमारे साथ एक्सपर्ट भी हैं इस क्षेत्र की, प्रीति कुमारी जी हैं जो कि इंटीरियर डिज़ाइनर हैं। प्रीति जी, हमने बहुत सारी बातें की, इंटीरियर डिज़ाइनर का काम क्या होता है, इसके लिए कोर्सेज कहाँ से की जा सकती है, क्या-क्या कोर्सेज है। लेकिन अब जो मुद्दे की बात ये है कि जब भी कोई महिला या कोई भी व्यक्ति सोचता है इंटीरियर डिज़ाइनिंग करवाने के बारे में तो सबसे पहले जहन में बात आती है कि बजट क्या जाएगा हमारा। तो मिनिमम बजट जो है वो किसी भी इंटीरियर डिज़ाइनिंग के लिए क्या हो सकता है?
बहुत ही अच्छा सवाल है मैम। हमारा बजट कैसे स्टार्ट होता है या हम अपने घर का एक राशन तय करते हैं, वो हमारा बजट होता है कि हर महीने हमारा क्या खर्च जाना है। तो खैर ये हमारे घर का राशन तो नहीं है, लेकिन ये वन टाइम इन्वेस्टमेंट है। ये हम डिसाइड करते हैं कि क्लाइंट को क्या-क्या चाहिए, क्या चाहिए, डिज़ाइनिंग उनको कैसी चाहिए। अब 50 लाख का इंटीरियर्स डिज़ाइनिंग हम 5 लाख में नहीं कर सकते, तो ये भी एक समझाना होता है। बजट तय ये करना होता है कि हम क्लाइंट के रिक्वायरमेंट को समझते हुए हम उन्हें बताते हैं कि आप इस तरीके से जाएंगे, इस मटेरियल पे जाएंगे, हम लैमिनेट ये यूज़ करेंगे, हम आपको ये लगा कर देंगे, ये डेकोरेटिव, ये वॉलपेपर्स लगा के देंगे, यहाँ पे हम पेंट करेंगे। तो कॉस्ट कटिंग करते करते हम एक बजट पर आते हैं जो हमारे क्लाइंट का बजट होता है। फिर उन्हें हम ये समझाते भी हैं कि आपको जो चीज़ चाहिए हम सिमिलर देंगे, सेम टू सेम का आपके पास बजट नहीं। जैसे सपोज़ किसी का 10 लाख में ही एक फ्लैट करना है, और उन्होंने जो सोच के रखा है वो 25 लैक्स तक की खर्च में हम जाते हैं। तो उन्हें हमें समझाना पड़ता है कि नहीं नहीं हम इस मटेरियल में अगर जाते हैं तो हमारा यहाँ से यहाँ इतना कॉस्ट कॉस्ट कटिंग होती है। आप वीनियर के जगह आप लैमिनेट्स यूज़ कर सकते हैं, आप लेदर की जगह लेदराइट यूज़ कर सकते हैं, आप वॉलपेपर की जगह पे पेंट यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम कॉस्टिंग निकालते हैं और क्लाइंट को सेटिस्फाइड करते हैं।
मतलब क्या ये हम मान के चले कि कम बजट में भी हमारा घर सुंदर हो सकता है?
बिल्कुल हो सकता है। इंटीरियर ऐसा नहीं है कि जिनके पास करोड़ों रुपए हों जो लाखों खर्च कर सकते हो। हाँ, लाखों खर्च करना होता है लेकिन लाखों का भी एक स्केल होता है। तो हमारे पास जितना है हम उतने में कर सकते हैं, लेकिन इस चीज़ का ध्यान रखना होगा कि जो हम आ, सोच रहे हैं, हमारा जो बजट है, क्योंकि मार्केट में आजकल हर कोई है, तो ये बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन ना रखें कि हम जो फ़ोटोज़ में देख रहे हैं या जो हम इंटरनेट गूगल्स पे देख रहे हैं वो सेम टू सेम हम पाँच लाख के बजट में हम अपने पूरे घर को कर दें, ऐसा नहीं है। पॉकेट फ्रेंडली भी है। आप अपना बजट बताएँ डिज़ाइनर्स को और डिज़ाइनर आपको हेल्प आउट करेंगे कि आप कितने कम बजट में भी अपने घर को सुंदर बना सकते हैं।
ये तो बजट की बात हो गई प्रीति जी।
हम्म।
अभी के समय में क्या है कि बड़े घर को तो सजाना मुझे लगता है थोड़ा आसान होता है, लेकिन छोटे-छोटे फ्लैट्स, अभी का जो समय है वो फ्लैट में कहीं ना कहीं सीमित हो गया है लोगों की ज़िंदगी।
हम्म।
छोटे फ्लैट्स को सुंदर कैसे बनाया जा सकता है? क्या कुछ आप छोटी-छोटी बातें बताना चाहेंगी जिससे कोई भी इंसान अपने छोटे से फ्लैट को भी खूबसूरत बना सके?
जी बिल्कुल, आज के दौर पे सिंक्रोनाइज़ होते जा रहे हैं फ्लैट्स। तो मैं आपको यही कहूँगी कि अगर आपका घर छोटा है, आपका रूम छोटा है, तो प्लीज़ बहुत डार्क कलर्स यूज़ ना करें, लाइट कलर्स यूज़ करें, लाइट कलर के कर्टन्स यूज़ करें। वॉलपेपर अगर यूज़ करना चाहते हैं तो ऐसा नहीं पूरे वॉल को कवर कर लिया, किसी एक वॉल को आप हाईलाइट कर सकते हैं। सिमिलर पेंट से आप सिमिलर या उसे थोड़ा कंट्रास्ट करके आप साइड वॉल्स को आप कलर दे सकते हैं। लाइट फ़ोटो फ्रेम्स, हाँ रूम्स को बहुत हैवी ना करें, ये नहीं कि फ़ोटो फ्रेम्स वगैरह लगा दिया, आर्टिफैक्ट्स रख दिए, शो पीस रख दिया, ये सारी चीज़ों की गलतियाँ ना करें। अगर आपका हॉल है और हॉल में हॉल छोटा है, उसे प्लीज़ अवॉइड करें कि हैवी फर्नीचर ना हो, थोड़ा स्पेसियस लुक देने के लिए कम फर्नीचर रखें, लाइट कलर्स का यूज़ करें, लाइट कर्टन्स। और फिर एक बार मैं कहना चाहूँगी, किसी चीज़ को भी भर देना इंटीरियर्स नहीं होता।
बिल्कुल, ये मुझे लगता है सबसे अच्छी बात इन्होंने कही, क्योंकि जो बहुत ज़्यादा पैसे खर्च नहीं कर पा रहा है इंटीरियर पे, वो खुद भी थोड़ी सोच समझ यदि बरते तो अपने घर को सुंदर बना सकता है। और जो हल्के कलर होते हैं ना, वो हमारे हमारे आंखों को सुकून देते हैं, हमारे जो दिमाग है, हमारा माइंड है, उससे भी एक पीसफुल वातावरण मिलता है। तो ऐसे में लाइट कलर्स के इस्तेमाल ज़रूर करने चाहिए छोटे घर के लिए। अब थोड़ा सा आपसे जुड़ी बातें भी मैं जाननी चाहूँगी कि प्रीति जी, आप इस क्षेत्र से जुड़ी कैसे, आपके जहन में क्यों आया कि आपको एक इंटीरियर डिज़ाइनर बनना चाहिए?
जी। हाँ जी, अ, मेरे फादर चाहते थे कि मैं डॉक्टर बनूं।
और मैं बचपन से ही बहुत अ, मतलब था कि अगर रिमोट ख़राब हो जाए, शरारती थी मैं थोड़ी, तो रिमोट ख़राब हो जाए या अच्छी रिमोट भी है तो वो लेंस जो है आगे का वो कैसे वर्क कर रहा है, तो मैं सारा कुछ खोल-खाल के मैं ठीक करने पे लगती थी। वायरिंग वगैरह मैं खुद से कर लेती थी। तो वो मेरे घर वाले भी देख के ये कहते थे कि ये ये तो इतनी छोटी-सी है, ये कैसे कर लेती है सारी चीज़ें? तो पापा कहते थे, अच्छा डॉक्टर नहीं बनेगी तो इंजीनियर बन ही जाएगी। और मैं बचपन से ही बहुत अच्छे से घर को अ, मतलब अ, अगर बेड है तो पिलो के साथ कुशन्स को अरेंज करना। बचपन में ही जैसे कि मैं अ, 4-5 क्लास में 5-6 क्लास में होंगी या 4-5 क्लास में होंगी तो मैं उस टाइम से ही घर को हर एक चीज़ को अरेंज करना, फ्लावर वाश कहाँ होना चाहिए, किस चीज़ को कहाँ मैं रखूँ, तो ये मुझे बचपन से ही कहीं न कहीं मैम मेरे को एक शौक रहा है कि मैं अपने घर को अरेंज करूँ। हालाँकि ये मुझे नहीं पता था कि मैं <laughs> एक टाइम पे इंटीरियर डिज़ाइनर होंगी और मैं इतने अच्छे स्किल्स पे काम करूँगी टचवुड। टचवुड बहुत अच्छे क्लाइंट्स रहे हैं मेरे लाइफ में जिन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट भी किया है। और कहते हैं ना कि पूत के पाँव पालने में दिखते हैं, तो शायद ये मेरे साथ ये बचपन से ही रहा है और मैं यही बनने वाली थी, तो मैं बचपन से ही थोड़ी क्रिएटिव हूँ।
कहीं ना कहीं जो गुण होते हैं वो बचपन से दिखने शुरू हो जाते हैं।
वो वो दिखते हैं वो दिखते हैं, वो बच्चों का दिखता है कि ये क्या करेगा।
बिल्कुल। हम्म हम्म।
एग्ज़ैक्टली।
अब एक और बहुत इम्पोर्टेंट बात जो मुझे लगता है कई हमारे दर्शक भी इंतज़ार कर रहे होंगे कि एक अच्छे इंटीरियर डिज़ाइनर के गुण क्या-क्या होते हैं, क्वालिटीज़ क्या होनी चाहिए?
ट्रांसपेरेंसी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। एक अच्छे इंटीरियर डिज़ाइनर को हमेशा अपने क्लाइंट के साथ ट्रांसपेरेंसी रखना चाहिए, उन्हें समझाना चाहिए, हाइड एंड सीक नहीं होनी चाहिए। आप जितना संतुष्ट कर सकते हैं अपने क्लाइंट्स को, उतना आप संतुष्ट करें और अच्छा काम करें। क्योंकि आपके स्किल्स, आपकी आप आप अपने क्लाइंट को कैसे सेटिस्फाइड करते हैं, अगर आपको बात आपकी बातों में वो स्किल्स नहीं है, आपकी क्रिएटिविटी अगर आप में नहीं है, तो आप चाहे कितनी भी डिग्रियाज़ ले लो, आप कुछ नहीं कर सकते।
बिल्कुल।
और आप अगर अच्छा काम कर रहे हैं, तो हमेशा खुद के साथ और क्लाइंट के साथ, दोनों के साथ ट्रांसपेरेंसी रखना बहुत इंपॉर्टेंट है।
आज के समय में देखा जा रहा है कि लोग प्लांटेशन का भी काफ़ी यूज़ कर रहे हैं इंटीरियर में। कम शब्दों में क्या कहना चाहेंगे, किस तरीके से हरियाली के तौर पे अपने घर को सजाया जा सकता है?
बिल्कुल अ, आप इंडोर प्लांट्स अपने घर पे आपको ये देखना होगा कि आउटडोर प्लांट और इंडोर प्लांट्स, ये दोनों में थोड़ा फ़र्क होता है। लोग आउटडोर प्लांट्स को भी अपने घर में इंडोर में रख लेते हैं, तो आप ये डिसाइड करें कि आप इंडोर्स प्लांट्स से अपने घर को ये मैंने फिर मैं एक दोबारा कहूँगी कि किसी चीज़ को भी भर लेना घर में अ, वो इंटीरियर्स नहीं होता है। लाइट्स प्लांट्स सोफ़ा के आसपास आप शो प्लांट्स लगा सकते हैं। जैसे आपकी विंडो है तो आप विंडो पे आप स्टेनलेस स्टील की रेलिंग्स होती हैं, उस पर थोड़ा छोटे छोटे फ्लावर प्लांट्स आप लगा सकते हैं। ये नहीं बहुत बड़े प्लांट्स, छोटे छोटे मिनी कलरफुल प्लांट्स लगा सकते हैं। तो इस तरीके से।
बिल्कुल, मतलब कहा जा सकता है कि घर को सिर्फ भर लेना सामान से वो इंटीरियर नहीं होता है, सोच समझ के साथ घरों को सुंदर बनाया जा सकता है। बहुत अच्छी जानकारी आपने साझा की प्रीति जी, बहुत अच्छी जानकारी आपने बताई हमारे दर्शकों को कि किस तरीके से हम अपने घर को सुंदर बना सकते हैं।
Thank you, thank you ma'am.
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद।
और दोस्तों, उम्मीद करती हूँ हमारा आज का कार्यक्रम आप सभी को ज़रूर पसंद आया होगा। हमारे कार्यक्रम से जुड़े कोई भी सुझाव आपके पास है तो आप हमें ज़रूर बताएं और उसके लिए हमारा ईमेल आईडी नोट करें। हमारा ईमेल आईडी है director D D K Patna at the rate of Gmail dot com. और इसी के साथ Khula Akash की पूरी टीम को दे इजाज़त। नमस्कार।
ये अरमान हमारे, ये हौसला हमारा, ये पहचान हमारी, ये साहस हमारा, ये जिद है हमारी, सारा जहां हमारा, उड़ने की ये हमारी, Khula Akash हमारा।